धैले बा मोजर धरी टिकोरा हो जैबू पाकल आम, और ये आखिरी में मिली तो मिली ना तो जय सिया राम। हमें नहीं लगता कि भोजपुरी बेल्ट का कोई ऐसा लड़का होगा जो भोजपुरी जानता और सुनता होगा और उसे ये वाला गाना याद नहीं होगा। गाना उस समय का लोकप्रिय भोजपुरी फिल्म निरहुआ रिक्शावाला का है। मुझे याद है कि निरहुआ रिक्शावाला उस समय सबके जुबान पर था, लेकिन एक किरदार फिल्म का और था जिसके बारे में बच्चों से लेकर बड़े तक सब बात कर रहे थे। मजाक में बच्चे एक दूसरे को बताशा बुलाते थे और बताशा निरहुआ रिक्शा वाला फिल्म का एक ऐसा किरदार था जिसने फिल्म के अलावा भोजपुरी क्षेत्र के लाखों लोगों के मन में एक अलग स्थान बना लिया था। आज उसी बताशा चाचा की बात करेंगे। बताशा जैसे दिल जीतने वाले किरदार को निभाया था भोजपुरी फिल्मों के जाने माने अभिनेता मनोज टाइगर ने। लेकिन मुझे लगता है कि लोगों को बताशा चाचा से इतना प्यार हुआ कि आज भी अधिकतर दर्शक उन्हें इसी नाम से जानते हैं। आज हम बताशा चाचा माने कि मनोज टाइगर जी के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि आज भोजपुरी फिल्मों के इस हंसमुख किरदार का जन्मदिन है। सबसे पहले तो मनोज टाइगर मतलब कि भोजपुरिया दर्शकों के प्रिय बताशा चाचा को जन्म दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। अब आगे बात करने से पहले मेरा परिचय। नमस्कार, मेरा नाम है mohit kumar singh और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। फिल्मों में अपने दमदार अभिनय से बच्चों से लेकर बड़ों तक पर एक अलग छाप छोड़ने वाले मनोज टाइगर का जन्म दिवस है और इस अवसर पर उनके साथी कलाकार आज सुबह से ही अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए उन्हें बधाई दे रहे हैं। भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार निरहुआ ने अपने ही अंदाज में मनोज टाइगर को जन्म दिवस की शुभकामनाएं भेजी हैं। निरहुआ ने फोटो डालते हुए लिखा है कि आपके लिए जितना लिखूंगा कम होगा। सखा, दोस्त, मित्र, गुरु, मेरे पार्टनर मनोज सिंह टाइगर भैया को जन्मदिन की अनंत शुभकामनाएं। जग जीतने के लिए आपका साथ काफी है। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। प्रवेश लाल ने भी अपने अंदाज में मनोज टाइगर को शुभकामनाएं दी हैं। भोजपुरी फिल्मों की सुपरस्टार एक्ट्रेस आम्रपाली दुबे ने भी अपने Instagram प्रोफाइल पर एक फोटो डालते हुए जन्मदिन की बधाई दी है। आम्रपाली दुबे के साथ उस फोटो में निरहुआ भी दिख रहे हैं। इनके अलावा तमाम बड़े सितारों ने मनोज टाइगर को जन्म दिवस की बधाई दी है, जिसमें अंजना सिंह, रितेश पांडे, गुंजन पंत जैसे बड़े सितारे शामिल हैं। भोजपुरी फिल्मों के एक और शानदार अभिनेता अवधेश मिश्रा ने अपने दोस्त के लिए लिखा है कि मनोज टाइगर उर्फ बताशा चाचा, आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। थोड़ा गुस्सा, थोड़ा प्यार, थोड़ी दोस्ती, थोड़ी दुश्मनी, थोड़े नखरे, थोड़े रगड़े, ऐसे ही थोड़े थोड़े रिश्ते हैं हमारे, पर इस थोड़े में ही पूर्णता का आभास होता है। लव you मेरे बाल हनुमान। इसके अलावा देव सिंह ने लिखा है कि जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं बड़े भैया मनोज टाइगर जी उर्फ बताशा चाचा, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। यश मिश्रा ने अपने Instagram पर लिखा है कि भाई कहूं या दोस्त समझ नहीं आ रहा, पर हां एक बात कह सकता हूं कि आप मेरे लिए एक अभिनेता नहीं बल्कि एक फैमिली मेंबर की तरह हैं। आप मुझे जो अपनापन और प्यार देते हैं वो अनमोल है।
यश कुमार की तरफ से आपको जन्मदिन की अनेकों अनेक शुभकामनाएं। लव यू मनोज भैया। अब अगर बताशा चाचा के व्यक्तिगत जीवन पर थोड़ा सा बात कर लें तो वे कभी होटल में बर्तन मांझने से लेकर किसी दफ्तर में ऑफिस बॉय के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। अगर हम यह बोले कि मैं क्यों बार बार बताशा चाचा बोल रहा हूं तो उसका कारण है क्योंकि मैंने बचपन से इनकी फिल्मों को देखा है और तब से हमने अपने दोस्तों के साथ इन्हें बताशा चाचा ही कहा है। और हमारे ख्याल से हमारी अपनी उम्र के जो लड़के होंगे इस बात को अच्छे से रिलेट भी कर रहे होंगे। हमें नहीं याद कि हम अपने दोस्तों से इनके फिल्म के बारे में बात करते हुए इनके असली नाम को कब लिया था। हम सबने बताशा नाम ही बोला है, इसलिए मुझे बताशा नाम ही ज्यादा याद आता है, या फिर कह लीजिए कि दिल के ज्यादा करीब बताशा चाचा वाला नाम ही है। बताशा चाचा के बारे में जानकारी मिलती है कि वे अपनी दसवीं की परीक्षा में तीन बार फेल हो गए थे। हालांकि अभिनय का भूत सर पर सवार था और फिर आया साल उन्नीस सौ संतानवे। अभिनय का नशा ऐसा कि बताशा चाचा मुंबई निकल पड़े। बताया जाता है कि मुंबई आकर उन्होंने किसी पत्रिका के ऑफिस में ऑफिस बॉय के रूप में नौकरी शुरू कर दी। हालांकि अभिनय का भूत अभी भी उनके सर पर सवार था। वे मुंबई में कुछ अच्छा मौका तलाश रहे थे। उन्हें जल्द ही पृथ्वी थिएटर में काम करने का मौका मिल गया। बताया जाता है कि जब पैसों की कमी हुई तो उन्होंने थिएटर में एक नाटक का काम दिन में किया और रात को होटल में बर्तन भी मांझा। यह वो सफर है जिसने मनोज टाइगर को हम सबका बताशा चाचा बनाया। सबसे आखिरी में बात करेंगे लागल रहा बताशा फिल्म के बारे में। पिछले साल आई इस फिल्म ने भोजपुरी में अच्छी प्रसिद्धि हासिल की और यह बताया था कि किस प्रकार से शब्दों की मर्यादा को रखते हुए लोगों को हंसाया जा सकता है। अब आखिरी में एक बार फिर से बताशा चाचा को जन्मदिन की शुभकामनाएं दूंगा और ऐसा उम्मीद करता हूं कि भोजपुरी को आगे और भी बेहतरीन अभिनय देखने को मिलेगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द भोजपुरी की ऐसी खबरों के साथ। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष रसिया और मैं mohit kumar singh. धन्यवाद।